और वहीं आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर BJP ने तैयारियाँ तेज कर दी है और सरकार और संगठन में जातिगत समीकरण दुरुस्त करने के बाद अब क्षेत्रवार नब्ज टटोलने का सिलसिला शुरू किया गया है और इसकी कमान संगठन के साथ मिलकर खुद मुख्यमंत्री yogi adityanath संभाल रहे हैं और क्षेत्रवार फीडबैक लेने का सिलसिला शुरू किया गया है। और खीरी के घटनाक्रम के बाद इस अभियान की शुरुआत शुक्रवार को अवध क्षेत्र से की गई और मुख्यमंत्री आवास पर शुक्रवार की शाम हुई बैठक में सबसे पहले विधानसभा क्षेत्रवार फीडबैक लिया गया और सांसद विधायकों से पूछा गया कि क्या स्थिति है और पार्टी के पक्ष में हवा बनाने को ऐसा क्या किया जाए जिसका चुनावी लाभ पार्टी और प्रत्याशी को मिल सके। और विधायकों ने क्षेत्र के अधूरे कामों की जानकारी दी और इनमें कुछ ऐसे काम हैं जिन्हें कम खर्च में अगले दो से तीन महीने में पूरा किया जा सकता है और इसका माइलेज भी पार्टी को मिलेगा। और कुछ विधायकों ने गाँव में बिजली कटौती का मुद्दा भी उठाया तो किसी ने बाढ़ के कारण कटाव का मसला रखा और संगठन या सरकार से जुड़े विषय भी पूछे गए और इसके साथ ही संगठनात्मक अभियानों और कार्यक्रमों को लेकर भी बातें की गई और क्षेत्रीय मुद्दों के जरिए कैसे माहौल बनाया जा सकता है। और वहीं विधायकों सांसदों से कहा गया कि पार्टी के अभियान और कार्यक्रमों में हर हाल में हिस्सेदारी करें। और मुख्यमंत्री ने सभी को नवरात्रि की शुभकामनाएँ भी देते हुए कहा कि कई अच्छे सुझाव आए हैं और उन पर गंभीरता से विचार होगा और उन्हें बेहतर समन्वय के साथ केंद्र और राज्य सरकार के काम जनता तक पहुंचाने को कहा है और जनता को पुरानी और अपनी सरकार का फर्क बताएँ। और प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने कहा कि जनप्रतिनिधि संगठन से अच्छा तालमेल बनाते हुए जनता के बीच लगातार संपर्क बढ़ाएँ और अधिकाधिक लोगों को पार्टी से जोड़ें। और प्रदेश महामंत्री संगठन सुनील बंसल ने आगामी 100 दिनों में 100 काम की रूपरेखा समझाई और कहा कि 1.5 करोड़ नए सदस्य बनाने को सदस्यता अभियान इसी महीने शुरू हो रहा है और अधिकाधिक लोगों को जोड़ें और वोट बढ़वाएं और आगामी प्रचार योजनाओं के बारे में भी जानकारी दी। और हाल ही में तृणमूल कांग्रेस में शामिल होने वाले बाबुल सुप्रियो को एक बार फिर से निराशा हाथ लगी है और बाबुल जिस उम्मीद से ममता बनर्जी के साथ गए थे उस पर पानी फिरता दिख रहा है। दरअसल बंगाल की 4 विधानसभा सीटों पर 30 अक्टूबर को होने वाले उपचुनाव के लिए स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी गई है, जिसमें ममता बनर्जी और अभिषेक के साथ कई नेताओं का नाम है, लेकिन बाबुल सुप्रियो को इसमें जगह नहीं दी गई। और वहीं सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस सूची में अभिनेत्री से सांसद बनी नुसरत जहां का नाम भी शामिल है। और राजनीति के क्षेत्र में नुसरत जहां बाबुल सुप्रियो से कम अनुभवी है, लेकिन उन्हें फिर भी तरजीह दी गई है, जो कि बाबुल सुप्रियो के लिए एक बड़ा झटका है। और वहीं जब बाबुल BJP में थे तब पीएम मोदी से लेकर अमित शाह ने उन्हें हमेशा महत्व दिया, चाहे वो स्टार प्रचारक के रूप में हो या कोई बड़ी बैठक में शामिल होने की बात हो।
हालाँकि ममता बनर्जी ने बाबुल को भवानीपुर उपचुनाव में भाजपा नेता प्रियंका टिबरेवाल के खिलाफ प्रचार करने के लिए आग्रह किया था, लेकिन बाबुल ने खुद इनकार कर दिया था और बाबुल ने कहा था कि टिबरेवाल लंबे समय से मेरी दोस्त है और मुझे उनके खिलाफ प्रचार करने में शर्म महसूस होगी और इसलिए मुझे इस प्रचार अभियान से दूर रखा जाए। देश में जानलेवा कोरोना वायरस के मामले बढ़ने के बाद अब घटने लगे। देश में आज लगातार दूसरी बार कोरोना वायरस के नए मामलों में गिरावट देखने को मिली है। पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 19,740 नए मामले सामने आए और वहीं 248 लोगों की मौत हो गई। और कल देश में इक्कीस हजार दो सौ सत्तावन मामले दर्ज हुए थे। और वहीं आपको बता दें कि आज कोरोना वायरस की ताजा स्थिति के बारे में स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटे में 23,070 लोग कोरोना से ठीक हुए और जिसके बाद एक्टिव केस घटकर दो लाख छत्तीस हजार छह सौ तैंतालीस हो गए और देश में अब तक तीन करोड़ बत्तीस लाख अड़तालीस हजार आठ सौ इकहत्तर लोग कोरोना को मात दे चुके हैं और देश में अब तक कोरोना से चार लाख पचास हजार तीन सौ पिछहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। और इसके साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि देश में कल कोरोना वायरस वैक्सीन की उन्यासी लाख बारह हजार दो सौ दो डोज लगाई गई है, जिसके बाद वैक्सीन की डोज का आंकड़ा बढ़कर अब तिरानवे करोड़ निन्यानवे लाख पंद्रह हजार तीन सौ तेईस हो गया। और इसके अलावा आपको बता दें कि देश के सभी राज्यों की तुलना में दक्षिण राज्य केरल में कोरोना के सबसे ज्यादा मामले दर्ज किए जा रहे हैं। केरल में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 10,944 नए मामले सामने आए और वहीं 120 लोगों की मौत हो गई, जिसके बाद राज्य में मरने वालों लोगों की संख्या छब्बीस हजार बहत्तर हो गई और राज्य में अब कोरोना सक्रिय मामलों की संख्या एक लाख सोलह हजार छह सौ पैंतालीस है, जबकि अब तक छियालीस हजार इकतीस हजार तीन सौ लोग ठीक हो चुके।